Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। बात करेंगे ट्रेंड की, बात करेंगे ट्रेंड के चेंज होने की, यानी कि बदलाव की, यानी कि रिवर्सल की। सीरीज के जब बदलती है तो बहुत इंपॉर्टेंट और कंफर्मेशन और कॉन्फ्लुएंस की बात करेंगे। तो चलिए डिटेल डिटेल में समझते हैं इन सारी चीजों को। जैसा कि हम आपको बार-बार कहते हैं कि यहाँ पे आपको मिलती है ढेर सारी लर्निंग, लेकिन लर्निंग के लिए ऑलरेडी बिल्कुल बेसिक्स, क्योंकि रेगुलर वीडियोस के माध्यम से आपको एग्जाम्पल्स मिलते हैं, बहुत कुछ सीखने को मिलता है, लेकिन जो बेसिक्स है, जो छोटी-छोटी चीजें हैं, जो कंसोलिडेट करके आपको बताई गई हैं, वो प्राइस एक्शन सीरीज में है। आप ज्वाइन कर सकते हो, देख सकते हो, समझ सकते हो, बहुत अच्छे से सीख सकते हो। लेकिन यहाँ पे जिस चीज की बात हो रही है वो आपको एग्जाम्पल के साथ रेगुलर वीडियोस के माध्यम से बताई जाती है। तो चलिए समझते हैं डिटेल में, एग्जाम्पल लेंगे अलग-अलग स्टॉक का, एग्जाम्पल से समझेंगे जिससे आप उसको रिलेट कर पाओगे और यूज कर पाओगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। जी हाँ, आज लेंगे तीन स्टॉक, एक बहुत ही छोटा स्टॉक, एक बहुत ही बड़ा स्टॉक और एक मीडियम सा स्टॉक। और ये बड़ा छोटा किसके कंपैरिजन में हम बात कर रहे हैं? मार्केट कैपिटलाइजेशन के कंपैरिजन में। ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का वीकली चार्ट आपको देखने को मिल रहा होगा। ये वीकली चार्ट जब आप देखोगे, समझोगे, आप कहोगे वाह मजा आ गया। देखिए ये पीक एरिया और ये पीक एरिया था सितंबर 2021 में। देखिए करेक्शन आता है, लोअर हाई लोअर लो की सीरीज बनती है, यहाँ पे लो बन गया। अभी तक आपको पता नहीं है भाई लो बन गया। अभी क्या है, लास्ट हाई आपके पास ये पॉइंट है, कौन सा ये लेवल है प्राइस का, 3800 का। अब ध्यान से देखना जरा, अभी आप वीकली चार्ट में लोअर हाई लोअर लो की सीरीज में हो। वापसी देखिए, हाई बना, हाई बना, लेकिन पिछले हाई को नहीं तोड़ पाया, करेक्शन आई, बहुत ही बढ़िया बात, करेक्शन आई और आपके पास एक नया लो मिल गया। पिछला लो ये था, ये नया लो मिल गया। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट बात, पिछला हाई टूट गया। ये लेवल देखिए, आपको गया अरे वाह मजा आ गया ये तो। अब पिछला हाई टूट गया, फिर से अगली करेक्शन आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट। और ये कंफर्मेशन वाली चीजें हैं। जैसी अगली करेक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गई, बुलिश क्रॉस बन गया और अगली करेक्शन और भी इंपॉर्टेंट। अब आप ध्यान से देखिए, अब ये करेक्शन अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गई तो आप रैली देखिए। अगर आप फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को देखोगे तो ये भी ये क्या है? फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट। अभी भी हमने क्या देखा, प्राइस ने क्या बनाया था, लोअर लो और लोअर हाई बनाया था यहाँ पे इस हाई के बाद। और अब चीजें कैसे बदली, हम्म, आपको हो गया वाह, ये हाई टूटा, कॉन्फिडेंस और बढ़ गया। अब देखिए रैली आपको देखने को मिली, ये देख सकते हो आप। तो ये क्या है, ये बदलाव हमारे लिए इंपॉर्टेंट। अब देखिए जैसे हमको बार बार आपको कहते हैं ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का स्टॉक है, हम इस पार्ट को, इस करेक्शन को समझने की कैसी ये सीरीज बदल रही है। देखिए इस बड़ी करेक्शन की वजह से अड़तीस सौ के लेवल, फोर्टी वन फिफ्टी के लेवल से जब प्राइस गिर के कहा गया थर्टी फिफ्टी के अराउंड, ऑलमोस्ट हजार पॉइंट्स नीचे ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का प्राइस गया। और अभी जो प्राइस है वो देखोगे आप छियालीस सौ के पार है। तो जब ये प्राइस नीचे गया तो इसने बदलाव कर दिया था छोटे टाइम फ्रेम पर। अगर आप देखो तो डेली का टाइम फ्रेम काफी नीचे चला गया था, देखिए, लेकिन वापसी क्या हुई, 200 एसएमए की साइकिल। तो आप कहोगे वाह। तो जब तक प्राइस नीचे है 200 एसएमए से आपके लिए पॉजिटिविटी नहीं है डेली टाइम फ्रेम में। जब अगर आप बड़े टाइम फ्रेम को देखो तो अब देखिए पॉजिटिविटी आई, आपको रैली देखने को मिली। यही गिरावट के टाइम पे हम आपको बार बार कहते हैं कि मोमेंटम का इंतजार कीजिए, मोमेंटम आपको मिलेगा। ये तो बड़ा स्टॉक हमने देखा, तो आप एक देखते हैं छोटा स्टॉक, वही कॉन्सेप्ट बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझिए। छोटे कॉन्सेप्ट में चार्ट वही है वीकली का, देखिए low, lower high, low point create हुआ, क्या हुआ, जैसे पिछली बार था उसी तरीके से सिचुएशन क्रिएट हुई। अब देखिए अब ये क्या है, बिल्कुल वही कहानी, अभी तक तो कोई कंफर्मेशन नहीं है, हायर लो बन गया, बना कि नहीं बना देखिए। और ये सारी सीरीज आपको छोटी छोटी चीजें, अगर आप डाउ थ्योरी में जब आप देखोगे, आ, failure swing, non failure swing के बारे में बात करोगे तो आपको पता लगेगा भाई कितनी इंपॉर्टेंट ये है। अब देखिए ये हाई तो गया ही गया, साथ में ये हाई भी चला गया, दोनों हाई पार, और आपका जो अगला लोअर हाई बना, और वो देखिए आप, आप कहोगे वाह क्या लेवल था 14 का, क्या लेवल है 28 का, पैसा क्या हुआ डबल, रिस्क कितना था 2 पॉइंट का, गेन कितना हुआ 14 पॉइंट। आपको क्या ये तो भाई वन इज टू सेवन की ट्रेड मिल गई मुझे एक वीकली स्विंग। अभी हम बड़े time frame, long term investment की बात कर रहे हैं तो बड़े टाइम फ्रेम में, बड़े टाइम फ्रेम में क्या होता है बड़ा इंतजार, बड़े टाइम फ्रेम में क्या होता है बड़ा पेशेंस, ये, और रैली भी क्या होती है बड़ी। तो सारी चीजें बड़ी बड़ी हो रही हैं। आप देखिए, आप छोटे टाइम फ्रेम पे भी इसको देख सकते हो। अब ये एक स्टॉक है सीटीएल कैपिटल ट्रेड, बहुत छोटा स्टॉक है। वही कहानी हमने ब्रिटानिया में देखी, वही कहानी हमने यहाँ पे देखी, लेकिन जो कॉन्फिडेंस वाली चीज आती है जब ये हाई पार हो जाता है, जब ये हाई पार होगा तो आप वॉच लिस्ट में आएगा, अगली करेक्शन इंपॉर्टेंट, ये हाई पार हो जाएगा तो भाई कंफर्मेशन, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट हमेशा। ये आपने कहां पे देखा सीटीएल यानी कि कैपिटल ट्रेड। अगला हमने देखा था पिछला ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज। देखिए अभी हम और देखने वाले हैं एक मीडियम वाला परसिस्टेंट सिस्टम। अभी रिसेंटली आपने ये परसिस्टेंट सिस्टम को देखा होगा। देखिए Highs formation, equal highs, fall देखिए जरा, फॉल देखिए, फॉल में अगर आप फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को देखोगे आपको क्या वाह ये तो लोअर हाई लोअर लो की सीरीज थी, देखा कि नहीं देखा? देखिए फिर देखिए जब इक्वल हाइज है, अब वापसी हो रही है, इक्वल हायर लो है हल्का सा, लेकिन आप देखिए, लेकिन यहां पे आप देखना, यहां पे एक इक्वल लोज बन गए। अब देखिए कंफर्मेशन देखिए, ये हायर लो था अगर आप इस, इसके हिसाब से चलते हो तो, लेकिन higher high lower high sorry, और ये देखिए confirmation higher low, low risk की अपॉर्चुनिटी रेडी, बुलिश क्रॉस के बाद की करेक्शन अमेजिंग है कि नहीं है, ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट। तो यहां पे जो मेजर गोल है वो समझिए। देखिए वीकली चार्ट में जब करेक्शन आ रहा है तो हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं करेक्शन का इंतजार, रिवर्सल का, लोअर लो लोअर हाई की सीरीज चल रही है, डाउन साइड में जब जा रहा है हम देख रहे हैं कि कब ये चीजें पार हो। तो कई बार आपको इस तरीके से, जैसे अभी आपने देखा इक्वल लोज आपको देखने को मिले, कई बार लोज बनने के बाद ये पिछला हाई का पार होना इंपॉर्टेंट है। पिछला हाई जैसे ही पार हो जाएगा तो आपका ट्रेंड बदलने वाला है, अगली करेक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट। तो ऐसे यहाँ पे हुआ, ये देखिए, और ये सीरीज जब आप देखोगे कि यहाँ पे जब चीजें बदलती है तो भाई 200 SMA डेली का बिगड़ जाता है और वापसी का इंतजार होता है। ये वही चीज है, ये वही 200 SMA है। और अगर आप तसल्ली से देखोगे 4000 से 4800 पहुंच चुका है तीन हफ्ते के अंदर, और रिस्क लो मोमेंटम में आ चुका है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये स्विंग जो ये वाली स्विंग होती है एक करेक्शन के रिजॉल्व होने के बाद एक बहुत कंफर्मेशन वाली ये स्विंग, बहुत इंपॉर्टेंट ये स्विंग। आपको जब भी ये स्विंग मिलती है, देखिए इनिशियल टारगेट जोन यही है 4900 के आसपास का, जहां पे ये स्टॉक धीरे धीरे प्रवेश करता हुआ आपको देखने को मिला। अब इसको पार करने के लिए फिर से आपकी उम्मीद होगी कि यहां से थोड़ा सा या तो पुल बैक आए या कंसोलिडेशन करेक्शन हो, फिर अगली स्विंग का आप इंतजार करते हो। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो यहां पे फिर से समराइज करते हैं वीडियो को। समराइजेशन ये है कि जब भी बड़े टाइम फ्रेम पे आपको करेक्शन देखने को मिले, जैसे वीकली पे, और आपको इंतजार करना है इस हाई के पार होने का। ये हाई सीधे एक झटके में भी पार हो सकता है, या फिर ये हाई इस तरीके से एक हायर लो बनाता हुआ फिर पार हो सकता है। इसमें ये भी पार होगा, ये भी पार होगा। तो हमें क्या देखना है, इस पिछले हाई के पार होने के बाद की अगली करेक्शन। ये अगली करेक्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और अपने एक नए तरीके की अपॉर्चुनिटीज आपको देती है। फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट, अब इसके अंदर भी आपको छोटे टाइम फ्रेम में छोटी छोटी स्विंग्स देखने को मिल सकती है। वाइंड अप करता हूं वीडियो को। यह हमने अभी जो करेक्शन के बाद की जो रैली आपको देखने को मिली उसके बारे में बात करी और बहुत कुछ आपको सीखने को मिला होगा इस वीडियो के माध्यम से।
और अगर आप प्राइस एक्शन की सीरीज अभी तक ज्वाइन नहीं की तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए, और इन वीडियोस को अगर आप एंजॉय करते हो, इनसे कुछ सीखते हो तो कमेंट्स के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और रिस्क मैनेजमेंट एज यूजुअल हमेशा प्रायोरिटी पे रहना चाहिए। मान लो मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ, यहाँ पे 4000 पे, और मेरा डीप स्टॉप लॉस है 3800, तो भैया 200 पॉइंट का रिस्क है तो है, ये है तो है, ये मान के चलना है और इसको हमेशा बिल्कुल हार्ड लाइन ये होनी चाहिए। And thank you, thank you for watching the video.